हेलो दोस्तों, वेलकम टू सफलता मंत्र अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनेकडमी की लर्निंग आप पर भी देख सकते हैं इस पर आपको मेरे सभी UPTET से रिलेटेड इंपोर्टन वीडियोस मिल जाएंगे कोर्सेज मिल जाएंगे उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूँ तो इसके लिए आपको मुझे फालो करना होगा और नीचे दिये लिंक से जाकर आप लोग मुझे फालो कर सकते हैं की दोस्तों दोस्तों जैसा कि कल मैंने आप सभी लोगों को बताया था कल साम को मैंने तीन विशे की एक साथ क्लास दी थी जिसमें आपको बिग्जान सामान ग्यान और पर्यावरण के कोश्चंस दिये थे तभी मैंने आपको बताया था कि आज मैं आपके लिए हिंदी की एक लेकर आऊंगा जिसमें हिंदी के important questions होंगे जिनके पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है या इसी प्रकार के question आएंगे तो दोस्तों चलिए देखते हैं और ये 200 questions की पूरी में एक सीरीज लेकर आ रहा हूं जिसमें आपको आगे अन्य questions मिलते रहेंगे और इसी प्रक one है इसमें आपको मिलेंगे लगवक 35 questions और इसके बाद कुछ अन्य महतपूर जानकारी तो दोस्तों इस वीडियो को अन्त तक देखीगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें उसके पास में लगे हुए वेल आधारित होंगे और लगवक 2-3 questions जोंगे वो paragraph पर आधारित हो सकते हैं दोस्तों उसी के आधार पर आप लोगों को अपनी तैयारी करनी है तो इसी के लिए दोस्तों मैं अलग-अलग प्रकार के questions लेकर आया हूँ चलिए अब देखते हैं पहले question से तो सबसे पहला question है नि देखिए दोस्तों इसमें से कुछ ऐसे जिनके अलग से मीनिंग बन रहे हैं तो वो तो भुबरी हो गए वो तो दूइग में आएंगे नहीं त्रिनेत्र कौन हो गया संकर जी हो गए एक दंत गणेश जी हो गए और दसानन हो गए रावण तो यह तीनों तो निकलके देख भुबन बचा यहीं आपका सही ऑप्षण हो जाएगा तीन भुबनों का समाहर्ति या कह सकते तीन भवनों का समोग यही ए नमबर आपस्व बिल्कुल सही हो जाएगा अब बढ़ते हैं सेकेंड नमबर कौशन पर नि-इस प्रह का अर्थ बताईए जो इस पर्स रहीथ हो जो इच्छा रही थो जो प्रेम रही थो या फिर जो प्रेरणावान हो तो दोस्तों नहीं इस प्रह का अर्थ होता है जो इच्छा रही थो जो कामना रही थो यानि कि अगर या कामना दिया होता तो भी यही होता मतलब कि जिसकी कोई इच्छा ना हो इच्छा से रही थो और इस प्रह का मतलब होता है इच्छा हो जिसकी कुछ इच्छा हो नहीं इसमें उस्सर लग गया है तो इसका अर्थ बदल गया है अब इसका बढ़ते हैं अगले कोशन पर निम्न मेंसे तत्सम सब्द बताएं यह अटारी अहीर आख या फिर अखिल तो इसमें तत्सम सब्द ब है और अहीर भी तदवाव है तद्सम जो है वो आखिल है इसका D-number option सही हो जाएगा तो दो सो बढ़ते हैं फोर्थ number question पर वीर का इस्त्री लिंग है वारंगना वीर वति वीरंगना या फिर वीरावती तो सो वीर का इस्त्री लिंग सही हो जाएगा इन चीजों का दोस्तों इस परकार से अगर आप लोग प्रयोग करेंगे कि आप कोई ऐसी चीज को याद करें जिसके आगे वी रंग ना लगा हो या डेली लाइफ में आपने कहीं पढ़ा हो तो आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे और आपको याद भी न लिखा है और अकर्मक क्रिया वहती ही जो बिना कर्म के भी प्रयोग की जा सके तो दोड़ना रूठना मुस्कराना तो ये तो अकर्मक क्रिया होगे इनके लिए किसी भी कर्म की जरूरत नहीं पड़ती है लेकिन पीना जो क्रिया है धातु है ये सकर्मक होती है क्योंकि ये दाहरान का प्रयोग करके आसानी से समझ सकतें कौन सी अकर्मक है कौन सी सकर्मक है अब इसके आज सिक्स नंबर कुश्चन है कार करने के बाद उसके बारे में जाच करना अर्थ वाली कहावत है तो अर्थ वाली कहावत कौन सी है यह साप निकलने पर लकीर पीटते रहना पान कि दोस्तों B number option है, पानी पी कर जाते पूँचना, ये इसी कहावत का अर्थ होगा, इसका B number option बिल्कुल सही हो जाएगा, अब बढ़ते हैं अगले question पर, 7 number question पर, मुदरी का तत्सम रूप के है, दोस्तों, तत्सम रूप के ओपर मैंने अलग से एक पूरी वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको मुदरी सब्द पढ़ाया था और एक प्रेक्टिस सेट में भी मैं आपको मुदरी सब्द करा चुका हूँ, तो इसका अर्थ होता है, मुदरी का C number option सही हो जाएगा, वाकी तीनों जो लिखे हैं, C number option सही हो जाएगा, मुदरी का होता है, अब जाई के मैदान में पाउं उखड़ गया, यानि कि वो हार गया, D number option सही हो जाएगा, बिल्कुल, अब इसका 9 number question है, आख एक नहीं है, और कजराउटा दस दस लोकोक्ती का क्या आर्थ है, वेर्थ 8 number, आख में काजल लगाना, आख की देखवाल करना, या फिल लाईलाज ब परेहो, अगरित, जीतेंद्री, अगोचर या फिर इंद्रियान भूती, तो जो जो इंद्रियों से परेहो, यानि कि जो इंद्रियों से प्रेरित ना हो, जो इंद्रियों का जिसे ग्यान ना हो, जो इंद्रियों से जाना ना जा सके, तो इसे कहते हैं, अगोचर, इसका C number पर आप्सन सही हो जाएगा जीतेंद्री पूछा गया था अपनों से जीतेंद्री का मतलब होता है कि जो इंद्री जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो उसे जीतेंद्री कहा जाता है अगरित जिसे गिना ना चाह सके वो अगरित होता है और इसका कोई एक सब्द नहीं बनता मतलब इसका कोई भी वाक्यांस नहीं होता है अब इसके 11 नंबर कोशन है चौव मासा में कौन सा निम लिखेत में से कौन सा समास है दूएक समास two समास कर्मधाराय समास या फिर तत्पूरू समास तो उस्वों चोव मासा सीधे पता चलना है कि चार मास चार मासों का जो संग्रह होता उसे चोव मासा का जाता यानि कि इसमें दूइक समास हो जाएगा ये नमबर आप्शन सही हो जाएगा अब आगे बढ़ते हैं 12 नमबर कोश्चन पर परमार्थ सब्द में कौन सी संदी होगी स्वर संदी वेंजन संदी विसर्ग संदी या फिर स्वर एवं विसर्ग दोनों संदी तो दोस्वों परमार्थ सब्द जो है इसमें स्वर संदी होती है डायरेक्ट आप से स्वर संदी पूछी कि अगर इसके इंतर्गत पूछा जाता तो व तो देखे, दोस्तों पूरी राथ और सारी राथ लगा है तो भर लगाने की जरूरत नहीं है, या तो केवल लिखा होता है कि मैं रात बहर जागता रहा, या लिखा है मैं सारी राथ जागता रहा, तो B नमबर आप्सिन सही हो जाएगा, बिल्कुल इसी परकार से लिखा जा अब इसके हाथ अगला 14 नंबर कोशन है अनाधिकरत सब्द का संदी विग्रह निमन में से क्या होगा तो क्या होगा अन प्लस अधिकरत अन प्लस अधिकरत या फिर अनाधि प्लस करत तो दोस्तों अन प्लस अधिकरत होता है इसका आपका बी नंबर आप्शन सही हो जाएगा अद प्लस अधिकरत अब बढ़ते हैं 15 नमबर कोश्चन पर गडंएस में कौन सी संदी होगी गुर्ण संदी विसरग संदी या फिर ब्रदी संदी या फिर दीर्ग संदी तो दुस्तों गडंएस का संदी विछएत पहले देख लीजिए क्या होगा गड़ प्लस इस प्रकार से होता है तो गड़ प्लस इस यानि की इधर A प्लस E मिलकर A बन गया है तो दुस्तों ये गुण संदी का उधारन होता है इसका A नमबर आप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा और ये भी स्वर संदी के अंतरगत आता है कभी-कभी जब कोशन इजी प आने जाते हैं मुला दाओद, कुतबुन, जैसी या फिर विहारी तो दुस्तों चंदायन के रचेता जो है वो मुला दाओद है इसका A नमबर आप्शन सही हो जागा ये भी मैं आपके लिए अलग से पूरी आपके लिए सीरीज लेकर आया था साथ पार्ट है उसमें वो प्लेलिष्ट अलग से बनी हुई है हिंदी साहित का इतिहास नाम से अगर आपने ना देखी हो तो उसे आप लोग अलग से देख सकते हैं जब कोई एक सब्द प्रियुक्त हो किन्तु प्रसंग भेट से उसके एक से अधिक अर्थ हो तो वहां निमनमे से कौन सा अलंकार हो तो दोसों जब एक सब्द प्रियुक्त हो और अर्थ अलग अलग हो या कई बार आये हो तो वहां पर कौन सा अलंकार होता यमक सलेश मानवी करण या फिर भ्रांतिमान तो दोसों यहां पर सलेश अलंकार होता बी नंबर आप्शन सही हो जाएगा और जब सब्द भी कई ब अलंगार अलंगार वह उता जब किसी प्राकृतिक वेस्तु को मानव के साथ तुलना कर दी जाती हू stimulating और भ他们 चीज समझ में आ være भ्रांती की वजय से तो यह पर भ्रांतीमान अलंकार होता है और दोस्तों इनके उदाहरण भी आप लोग याद कर लीजेगा अगर आपको जरूरत हो तो बताएगा मैं अलग से पूरा एक पार्ट लेकर आ जाओंगा अलंकार के उपर अब इसके बाद 18 नमबर कोशन है किस रस को रसराज या स्रेष्ट रस कहा जाता है बहुत ही इंपॉर्टन कोशन है और सबसे एजी कोशन है वीर रस, करोन रस, स्रंगार रस या फिर संत रस तो स्रंगार रस योता इसे रसराज या फिर स्रेष्ट रस कहा जाता है या रसों क राजा भी कहा जाता है सी नमबर उप्सटन सही हो जाएगा सुरंगार रस इसके बाद 19 नमबर कोशन निम्द लिखित में से किसे छायबादी साहितकार में नहीं माना जाता है तो उसी छायबादी साहितकार कब से कब तक थे यह 1916-1936 के बीच में थे तो जाएची देखिए जायसी इसके इंतरगत तो नहीं आएंगे तो बहुत पिछले काल के कभी थे तो निराला जैसंकर और पंत ये तीनों इसी के थे जायसी नहीं होंगे इनके लाहां महादेवी बर्मा थी ये चारों इस्तंब कहे जाते हैं चायवादियुक के याद कर लीजिए आप लोग अब इसके आद अगला कोशन है 20 नमबर कोशन है और प्रसंत के पूछे जाने के सबसे जादा चांस है जिस प्रकार से पिछली बार पूछा गया था अधित्तिका पूछा गया था पिछली बार उसी प्रकार इस बार भी ये पूछे जाने के पूरे चांस है कि रंग मंच के पी तीछे के स्थान को नेपत्थे कहते हैं बी नंबर आप्सन सही हो जाएगा अब इसका बढ़ते हैं 21 नंबर कोशन पर चौपाई चंद के प्रतेक्स रण में कितनी मात्रा होती हैं 13, 17, 14 या फिर 16 तो दोस्तों इसमें 16 मात्रा होती हैं नंबर आप्सन सही हो जाएगा प्रतेक्स रण में आपको ये चीज मालूम होगी चौपाई के चरण जोते हैं उसमें 16 होती हैं इसके साथ ही साथ दोस्तों एक कोशन का अंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है और आपको बताना है कि दोहा के प्रतेक्स रण में कि कितनी कितनी मात्राएं होती हैं अब इसके बढ़ते हैं 22 नंबर कोशन पर निम्न लिखित में से सुद्ध सब्द का चैन कीजिए अनुकूल अनुकूल या फिर अनुकूल तो दोस्तों इसका सी नंबर आप्सन से होगा अनुकूल इस परकार से लिखा जाता है जो बिलकु इसी सब्द सा ये तो आप लोगो मालूम होना चाहिए दोस्तों एक कोशन का आंसर जरूर देते रहे हैं मैं इसलिए उप्सन पढ़ लेता हूं ताकि इतनी देर में आप लोग सोयम आंसर चूज कर लें तो और बाद में मेरे आंसर से मैच करके देखेगा कितने कोशन आप इसका आपका ये नंबर ऑप्सन सही हो जाएगा अब इसके बाद 24 नंबर कोशन च्छत से इंट गिरी वाकि में कौन सा कारक है अधिकरान कारक संबंद कारक संप्रदान कारक या फिर अपादान कारक तो देखे दोस्तों जब कोई चीज कहीं से अलग होती है च्छत से हो रही हो या इंडाइरेक्टली अब इसके बाद 25 नंबर कोशन है रमणिय में कौन सा प्रत्य है यह अडिय रम या फिर अनिय तो इसमें देखे रम प्लस अनिय इस परकार से होता है जिसमें की रम जो है यह सब्द है और अनिय प्रत्य लगा हुआ यानि कि इसका डी मुहन के साथ मित्रता का निर्वाह किया इसमें भाव वाचक संग्या क्या है सुरेश निर्वाह मित्रता या फिर मुहन के साथ मित्रता तो दूस्तों इसमें भाव वाचक संग्या पूछी गई है और भाव वाचक संग्या का अर्थ होता जो किसी चीज का भाव प्रकट कर तो भाव कहां से प्रकाट हो रहा है मितरता से प्रकाट हो रहा है तो ये भाव वाचक संग्या होगी C नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा किसी भी चीज से कोई भाव जब प्रकाट हो तो वो भाव वाचक संग्या के अंतर गताती है जैसे बुढ़ापा हो गया बचपन हो गया स्थोड़ा तफ है याल कलीटेसे पिपिष्ट पेसण कहाया जाता है इसका आपका सी नंबर। सन्स पहत जाएगा एक वार इन जाता है तो toni need this फिछत पेसान कहाय जाता है इसका 28 नमबर कोश्चन सच्चिदा नंद हीरा नंद बात्सायन का उपनाम क्या है हरियोद अग्गे गुलेरी या फिर निराला तो दूसरों ये इनका उपनाम है अग्गे इसका बी नंबर आप्सन सही हो जाएगा इन्होंने तार सब तक की स्थापना की थी इसके बाद 29 नंबर कोशन है सरसोती पत कोशन पर सुद्ध वरतनी वाला सब्द है सरंगार तो दोस्टों किस परकार से सरंगार लिखा जाएगा देखे इसका बी नंबर आप्सन सही हो जाएगा इसमें अगे ये कुछ आपको विविन अर्थ वाले सब्द है और इनका अर्थ आपको बताना है क्या होगा तो इस लेते हैं पाँच यह और बचे हुए हैं तो आज के इस पार्ट में 35 कोश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे इसका नेक्स पार्ट में लोग इसके आगे के कुश्चन लेकर आएंगे और ये 200 कोश्चन की सीरीज लगवग 5 पाँच में कंप्लीट हो जाएगी तो इन कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों इसके लाबा मैंने अलग-अलग प्लेलिस्ट बना दी हैं और सिच्छक भरती परिच्छा 2019 की भी एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है वहां से आप लोग सभी वीडियोस को देख सकत हैं अब 31 नमबर कोश्चन है एसना सब्द का निम्न में से अर्थ बताईए तो क्या अर्थ होगा इसका ग्रणा अनिच्छा अभिलासा या फिर सीमित तो दोस्तों एसना सब्द का अर्थ होता है अभिलासा सी नमबर आप्शन से होगा एसना का अर्थ क्या होता है अभिला अगला है भोनरा कोयल, सकी किस सब्द के अनेकार्थी सब्द हैं? अली, अन्त, अनंता या फिर आगार तो दोस्तों ये अली के सब्द हैं अली के जो अर्थ होता है अली में भोनरा, कोयल, सकी ये सभी इसी के अर्थ में आता है A number option सही हो जाएगा अगला कोशन है निम्न लिखित में से अमरत सब्द का समानार्थी सब्द कौन सा है बज्रवान तूरिण या फिर प्यूस तो इसों अमरत का देखिए समानार्थी सब्द प्यूस होता सीधी से बात है आप लोगों को मालूं होगा डे नमबर आप्शन सही हो जाएगा अब इ इसका ए नमबर आप्शन सही हो जाएगा और सबसे अंत में आता है आपका नौका का आपको अर्थ बताना है नौका का इनमें से कौन सा आर्थ होगा तरणी तरुन तरुन या फिर तरण तो तरणी जो होता ही है नौका का आर्थ होता है इसका आपका ए नमबर आप्शन ब पड़ेगा 800-456-2822 यह मेरा वाट्चाप नंबर है इस पर संपर करके आप लोग उस पीडिएप फाइल को प्राप्त कर सकते हैं तो दोस्तों आज के इस पार्ट में इतने ही कुश्चन वीडियो अगर पसंद आए तो से लाइक कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ सेयर कर जो कुश्चन पूछा उसका अंसर कमेंट वाक्स में देजाना ना भूलें थैंक्यों दोस्तों